हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। और अभी शाम के बज रहे हैं साढ़े चार और मैं आई हूँ बालकनी में। जो भी कपड़े सूख गए हैं उनको मैं उतार लूँगी यहाँ पे। और और भी कपड़े मैंने धुले थे और दोपहर में सुखाना मैं भूल गई और ये कपड़े निकालना भी भूल गई थी। तो अभी एकदम से मुझे याद आया कि कपड़े उतारने हैं और दूसरे कपड़े भी फैलाने थे। तो अभी मैं यहाँ पे दूसरे कपड़े फैला रही हूँ जो भी आज मैंने धुले हैं। और ये कल का स्लॉट था जो कल धुला था मैंने, तो वो सूख ही रहे थे, सुबह से मैंने उनको निकाले ही नहीं। तो कभी-कभी हो जाती है लापरवाही और ध्यान से निकल जाता है कपड़ों का। सारे कपड़े मैंने फैला दिए हैं और अभी बकेट को उठा के मैं बाथरूम में रख दूँगी, नहीं तो ये बालकनी में ही रखी रह जाएगी। तो यहाँ पे अभी मैं बैठ के ये सारे कपड़े फ़ोल्ड कर लूँगी और इनको अच्छे से फ़ोल्ड करके अलमीरा में रख दूँगी, क्योंकि अगर मैंने इनको ऐसे ही छोड़ दिया तो फिर ऐसे ही पड़े ही रहेंगे। और कपड़े तुरंत फ़ोल्ड करके अलमीरा में रख दो तो इससे घर भी साफ़ रहता है और अच्छा रहता है। तो मैं आजकल पूरी कोशिश करती हूँ कि कपड़ों को तुरंत फ़ोल्ड करके रख दूँ और इससे अलमीरा भी ऑर्गेनाइज रहती है। आ, कपड़े सारे जगह पे होते हैं तो आसानी से मिल भी जाते हैं। तो यहाँ पे सारे कपड़े मैं फटाफट से फ़ोल्ड करूँगी और शाम को मेरे पास टाइम होता है आराम से मैं यही सारे काम जो मेरे होते हैं, मैंने कुछ अपना रूटीन इसी तरह से सेट किया हुआ है कि जो कपड़े वगैरह फ़ोल्ड करना, आयरन करना, ये सारे काम मैं इसी टाइम पे करती हूँ। जो मेरा इवनिंग टाइम होता है उस पे ही मैं समय निकाल के इसी तरह के काम कर लेती हूँ। और अथर्व को कुछ खाने पीने का दे देती हूँ तो वो खा लेता है और फिर उसके बाद वो थोड़ा बहुत खेलता रहता है और मैं अपने काम निपटाते जाती हूँ या फिर उसको कार्टून वगैरह कुछ लगा देती हूँ थोड़ी देर के लिए, तो वो इसी तरह से खेलता है। तो हर किसी का रूटीन अलग-अलग होता है, अपने-अपने हिसाब से सब अपने काम करते हैं और मेरा रूटीन कुछ ऐसा ही होता है। तो बातों ही बातों में मैंने सारे कपड़े अपने फ़ोल्ड कर लिए हैं और ये सारे कपड़े आज मैंने हॉल में बैठ के फ़ोल्ड किए हैं। तो मुझे इन सब कपड़ों को पहले उठा के ले जाना पड़ेगा अंदर। सारे कपड़े उठा के मैं पहले अंदर वाले बेड में रखूँगी, बेडरूम में, फिर उसके बाद अलमीरा में लगाऊँगी। तो ऐसे मैं अंदर ही फ़ोल्ड करती हूँ कपड़े, पर आज मेरा मन हुआ उधर ही बैठ के फ़ोल्ड करने का, तो मैंने वहीं पे सारे कपड़े फ़ोल्ड कर लिए। और ज़्यादा कुछ कपड़े थे नहीं अथर्व के और मेरे ही कपड़े थे, तो अथर्व के कपड़े मैंने उस साइड रखे हैं जो सिंगल अलमीरा है दरवाजे के पीछे वाली। और अपने डेली के कपड़े मैं यहाँ पे रखती हूँ और जो कहीं आने जाने में, जैसे कहीं गए बाहर तो वो पहनने वाले, तो वो मैं साइड में इधर रखती हूँ, सूट कुर्ती वगैरह। तो अभी रात हो चुकी है, सात बज गए हैं और मैंने चाय वगैरह बनाई थी, तो कुछ सामान यहाँ पे फैला हुआ है, वो सारा मैं पहले साफ़ कर लूँगी। और इसके बाद मुझे रात के खाने की तैयारी करनी है, सब्ज़ी काटनी है। तो यहाँ पे मैंने साफ़ कर लिया, जो सामान था थोड़ा बहुत वो हटा के मैंने रख दिया।
तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और मेथी की सब्ज़ी। सोया मिला नहीं था तो सिर्फ मेथी का साग जो होता है वो डाल के आलू और मेथी की सब्ज़ी बनाएंगे। और तो आलू मैं यहाँ पे छील लूँगी। तो यहाँ पे मैंने तीन आलू ले लिए हैं मीडियम साइज़ के। पहले मैं दो ही ले रही थी पर मुझे लगा कि कम ना पड़ जाए तो इसलिए मैंने तीन ले लिए हैं। अगर ज़रूरत लगी तो मैं तीनों ही काट लूँगी। और मेथी इस बार हमने वहीं से कटवा लिया था क्योंकि मैंने वहीं चेक किया था, पूरी मेथी बिल्कुल साफ़ थी। अदरवाइज़ मैं साग को कभी वहाँ नहीं कटवाती, मैं घर पे ला के उसको साफ़ करके ही काटती हूँ। और इस बार वहीं पे मैंने चेक किया तो बिल्कुल अच्छी थी, तो पहली बार ही हमने वहीं कटवाई है। तो साथ ही मैं लहसुन और प्याज भी निकाल लेती हूँ और प्याज को भी छील के ये सारा मैं धुल लूँगी एक साथ। तो लहसुन को छील के मैंने अलग कटोरी में रखा है और आलू प्याज को मैं धुल लूँगी एक साथ ही। प्याज हमें अभी मैंने सिर्फ छीला हुआ है, काटा नहीं है, तो मैं काटने से पहले प्याज हमेशा धुल लेती हूँ। और यहाँ पे जो छिकले वगैरह थे उसके लिए मैंने पेपर यूज किया था क्योंकि आलू में ना मिट्टी थी तो तुरंत काटनी थी मुझे आलू, तो इसलिए मैंने धुला नहीं था, इसलिए पेपर बिछा लिया था ताकि स्लैब पे ना मिट्टी ना गिरे। और पैन में मैंने ले लिया है सरसों का तेल थोड़ा सा, और यहाँ पे जब तक तेल गरम होता है तब तक मैं यहाँ पे प्याज कट कर लूँगी। और प्याज को मैं ऐसे चकले पे रख के काट लेती हूँ। ये मेरे पास एक्स्ट्रा चकला है तो मैं इसी पे काट लेती हूँ। मैंने चॉपिंग बोर्ड नहीं लिया है अभी तक, इसी को मैं चॉपिंग बोर्ड की तरह यूज करती हूँ। तो यहाँ पे प्याज मेरा कट गया और तेल भी गर्म हो गया है। तो कुछ काम ऐसे साथ में कर लो तो अच्छे रहते हैं। और प्याज और लहसुन को मैंने साथ में ही डाल दिया है। प्याज और लहसुन को डीप फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा भून लेना है। और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दूँगी कटे हुए आलू। तो आलू को मैं अच्छे से प्याज और लहसुन के साथ में मिक्स कर लूँगी। और इसके बाद मैं इसमें ये काटूँगी हरी मिर्च। तो मैंने अलग से कट करके नहीं रखी, यही मैं कैंची की सहायता से इधर ही मैं मिर्च काट लूँगी। और मैं थोड़ा बड़े-बड़े काट रही हूँ ताकि किसी को तीखा लगे तो वो हटा दे, क्योंकि आलू जो है ना वो अथर भी खा लेता है थोड़ा बहुत, तो इसलिए मैं बड़ी-बड़ी कट करके डालती हूँ मिर्च। और हरी सब्जी में मैं लाल मिर्च यूज नहीं करती हूँ। और यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च यूज की हैं, इनको मैंने रफली ही कट करके डाल दिया है। और इनको अच्छे से आलू के साथ मिक्स करने के बाद यहाँ पे जाएंगे हमारे मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल दी हूँ हल्दी का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा बिल्कुल डालूंगी गरम मसाला। वैसे मैं गरम मसाला डालती नहीं हूँ हरी साग या हरी सब्जियों में, पर आज मैंने डाल दिया है। और आलू के साथ ही मसाला डालो तो साग, जो भी साग के साथ आप आलू बनाते हो तो बहुत टेस्टी लगते हैं। आलू में जो ये कलर आ जाता है ना हल्दी का, तो ये देखने में सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है।
अगर साग डालने के बाद मसाले डालो ना तो कलर अच्छा नहीं आता है सब्ज़ी का, इसलिए मैं हल्दी और मसाले जो भी होते हैं उनको आलू डालने के बाद डालती हूँ, जिससे आलू में बहुत अच्छा कलर आता है और सब्ज़ी भी अच्छी दिखती है। साग जो है ना वो हरा रहता है और आलू उसमें पीले पीले तो बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। और यहाँ पे साग को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी आलू के साथ में। और यहाँ पे मैं यूज करूँगी साग में दो टमाटर बड़े साइज़ के, क्योंकि टमाटर काफ़ी सारे रखे हुए हैं मेरे पास, इसलिए मैं यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो ना भी यूज करें, टमाटर ज़रूरी नहीं होता इसमें यूज करें, या फिर एक डाल सकते हैं। आज मैं यहाँ पे दो टमाटर डाल रही हूँ क्योंकि टमाटर काफ़ी एक्स्ट्रा पड़े हुए हैं। मैंने चटनी भी बना ली है ताकि टमाटर यूज हो जाएं। दो तीन बाज़ार से मतलब टमाटर ज़्यादा ही आ गए हैं। और अभी मैं इसको सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर दूंगी ताकि टमाटर वगैरह सारी चीज़ें एक सार हो जाएं। सब अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं इसको थाली से इसलिए ढक रही हूँ क्योंकि पैन का जो ढक्कन था वो कांच का था और एक बार मेरे से वो गिर गया और वो टूट गया है, तो इसलिए मैं अब थाली यूज कर दी हूँ। बीच बीच में मैं इसको चलाते जा रही हूँ सब्ज़ी को ताकि लगे नहीं। और काफ़ी पानी छोड़ दी है सब्ज़ी ने। और यहाँ पे आलू आधे पक चुके हैं, तो थोड़ी देर मैं इनको और पका लूँगी। तो ये देखिए आलू लगभग हमारे पक चुके हैं। तो अभी मुझे इसका पानी बिल्कुल ख़त्म करना है, तो इसको मैं चला चला के और हाई फ्लेम पे इसको मैं पानी को सारा सुखा दूँगी। और इसमें थोड़ा सा ऐसे कलछी से इसको थोड़ा सा मैश भी करते जाऊंगी ताकि ये दिखने में भी थोड़ा अच्छा लगे और थोड़ा सा अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए पानी को मैंने पूरा सुखा दिया है। तो आलू को मैं मैश कर देती हूँ थोड़ा सा, मुझे इसी तरह से पसंद है इसलिए मैं कुछ कुछ आलू मैश कर देती हूँ जिससे मुझे अच्छा लगता है। तो जब तक सब्ज़ी पक रही थी मैंने इधर आटा लगा लिया था। तो अभी मैं यहाँ पे बना लूँगी रोटियाँ, क्योंकि गरम-गरम सब्ज़ी है और उसके साथ में गर्मा-गर्म रोटियाँ अच्छी लगेंगी। और साथ में मैंने चटनी बना रखी है। और आज मैंने दाल या राइस नहीं बनाए हैं, लंच में सिर्फ सब्ज़ी और रोटी और साथ में धनिया और टमाटर की चटनी। तो कभी-कभी इस तरह का खाना भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं फटाफट से रोटियाँ बनाऊंगी और हस्बैंड के लिए मैं साथ ही खाना लगा के दे दूंगी रोटियाँ बनाते बनाते, ताकि गरम-गरम रोटियाँ खाएं तो अच्छा लगता है। और यहाँ पे रोटियों को मैं थोड़ा खरा खरा करके सेकूंगी और थोड़ा सा कुरकुरे टाइप की जो रोटियाँ होती हैं वो खाने में अच्छी लगती हैं, तुरंत खाई जाएं तो थोड़ा सा ज़्यादा पका दो रोटियों को तो वो अच्छी लगती हैं खाने में। और देखिए मैंने थाली लगा दी है और मैं उनको जाके दे देती हूँ ताकि वो गरम-गरम खाएं। जब भी आप खाना बनाओ और कोई गरम-गरम खाने बैठ जाता है तो खिलाने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फटाफट से मैं सारी रोटियों को सेक के रख लेती हूँ। ज़्यादा रोटियाँ नहीं बनानी है, चार से पाँच ही रोटियाँ बनानी हैं।
तो मैं उनको दूसरी रोटी भी जाके दे देती हूँ। और देखिए मैंने अपने लिए भी रोटियाँ बना के रख ली हैं। और मेरी आदत है मैं खाने <laughs> से पहले ही किचन में जो कुछ भी गिरा होता है थोड़ा बहुत तो मैं कोशिश करती हूँ को उसको क्लीन कर दूँ और फिर उसके बाद तसल्ली से बैठ के खाना खाऊँ। और वो उधर खाना खा चुके हैं और यहाँ पे मैंने <laughs> सफाई भी कर दी किचन की और प्लेट में थोड़ी सी सब्ज़ी उन्होंने छोड़ दी है और चटनी भी, तो मैं अभी इसी प्लेट में ही खाना खा लूँगी। तो चलिए व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए आप सब अपना बेहद ख्याल रखिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.